खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
चलिए ब्रेक के बाद बात करेंगे उत्तराखंड की, जहां उत्तराखंड में 2022 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। उससे पहले उत्तराखंड में मंदिर समिति की जमीन पर सरकारी नियंत्रण को लेकर पंडा समाज बीजेपी से नाराज दिख रहा है। इसी मसले पर हमारी संवाददाता अंजलि पोखरियाल ने उत्तराखंड के बीजेपी अध्यक्ष अजय भट्ट से खास बातचीत की। सुनिए क्या कुछ कहना था।
इस वक्त हमारे साथ उत्तराखंड से बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अजय भट्ट जी जुड़े हुए हैं। सर, 2022 में उत्तराखंड चुनाव आने वाले हैं, फरवरी मार्च में उत्तराखंड की नई सरकार बनेगी। हम हाल ही में खबरें सुन रहे हैं कि जो मौजूदा नेतृत्व है उत्तराखंड का, उत्तराखंड सरकार का, उससे काफ़ी लोग खुश नहीं है, तो क्या उसमें आने वाले वक्त में बदलाव की उम्मीद है?
देखिए, 2022 हम पुनः जीतेंगे और जो इस टाइप की खबरें आती हैं इस पर हम बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। ये कुछ लोगों का, विपक्ष के कुछ लोगों का ये स्वभाव हो गया है कि उत्तराखंड में जो भी सरकार आती है तो दो ढाई साल तीन साल जैसे ही पूरा होता है तो उसके बाद से उनका हल्ला बोलना चालू हो जाता है, इसे बदलो उसे बदलो। ये नेचर है कुछ लोगों का। सभी जगह अनएम्प्लॉयमेंट है। इसके लिए देखिए, गवर्नमेंट सर्विसेज पूरे देश भर में एक स्टेज के बाद कोई भी सरकारें नहीं दे पाएंगी, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या चाहे अन्य पार्टी की सरकारें हों। एक लिमिट होती है। आपको एक एक हॉस्पिटल में 10 डॉक्टर्स की जगह खाली है और 10 डॉक्टर्स चाहिए, वो भर गई तो फिर आपको क्या करना है? वो जब तक रिटायर नहीं होंगे बासठ साल साठ साल, तब तक आपको रुकना है। इसलिए अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए प्रधानमंत्री मुद्रा, आपने देखा है योजना, कितनी ज़बरदस्त योजना है। इसी तरह से मेक मेक इन India और कौशल विकास, ये ऐसी योजनाएं हैं जिस पर युवकों को खड़ा कर रहे हैं, युवक युवतियों को, कि वो रोजगार देने वाले बने।
तो हाल ही में उत्तराखंड के चारों धामों को लेकर एक मुद्दा काफ़ी गर्माया कि वहाँ के जो पुजारी समाज है वहाँ वो खुश नहीं है सरकार की कुछ नीतियों से।
मेरी माननीय मुख्यमंत्री जी से भी इस संबंध में वार्ता हुई थी और पंडा समाज से भी वार्ता हुई थी। तो मैंने जो पूछा था, मुख्यमंत्री जी ने कहा कि कोई भी हक हकूक काटे नहीं जा रहे हैं, सिर्फ जो भविष्य में बढ़ने वाले धार्मिक पर्यटन की संख्या है वो एक करोड़ पास कर जाएगी, ऐसा मानना है। जिस तरह से लोग वहाँ आ रहे हैं चार धाम यात्रा के लिए, ऐसे समय के लिए हमारी व्यवस्था करने के लिए कोई ना कोई बोर्ड वहाँ पर होना चाहिए। इस नाते हम गठन कर रहे हैं। मैं आपकी इस बात को मानता हूं कि कहीं ना कहीं हमसे चूक हुई है, या फिर हम समझा नहीं पा रहे हैं, या फिर पंडा समाज समझ नहीं पा रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो ये थे हमारे साथ अजय भट्ट जी, जिन्होंने उत्तराखंड के सारे मुद्दों पर बहुत ही खुलकर बात करी। कैमरा पर्सन शेरा के साथ अंजलि पोखरियाल, जनतंत्र टीवी, दिल्ली।
वहीं उत्तराखंड में शराब पर एक्साइज ड्यूटी घटाने को लेकर बीजेपी सरकार की काफी आलोचना हो रही है, लेकिन बीजेपी इन आलोचनाओं से सहमत नहीं है। बीजेपी के उत्तराखंड अध्यक्ष अजय भट्ट ने कहा कि इससे बाहर के राज्यों से तस्करी कर रहे शराब पर रोक जरूर लगाई जाएगी।
शराब से हम लोग रेवेन्यू भी लें ऐसा हमारा कोई इंटेंशन नहीं है, भारतीय जनता पार्टी की नीति में भी नहीं है और जहाँ जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं वो शराब को बढ़ावा भी नहीं देती हैं। अब इसको थोड़ा सा उत्तराखंड की जनता समझ नहीं पा रही है कि क्यों हमारी सरकार ने किया होगा ऐसा। विपक्ष के लोग उसकी भावना को नहीं समझ पा रहे हैं कि हमारी सरकार की उसके पीछे भावना क्या है। एक तो जो बाहर की शराब आ रही थी उस पर रोक लग जाएगी, सस्ती होगी, और दूसरा यह है कि जो पीने ही वाले लोग हैं वो अच्छी चीज़ पिएंगे, सस्ते रेट पर पिएंगे, क्योंकि कुछ तो पीते ही हैं। जब हम उससे रेवेन्यू ले रहे हैं तो वो तो ऑन रिकॉर्ड पी रहे हैं सब। तो ये भावना हमारी सरकार की संभवतः इसके पीछे है।